हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Science Smart की अगली वीडियो में। और आज हम बात करेंगे sar यानी कि Synthetic Aperture Radar के बारे में। अब जैसा कि इसके नाम से पता चल रहा है कि ये एक रेडार है। रेडार आपको पता होगा, ये वेव्स प्रोपगेट करते हैं एंड फिर जो वेव्स वापस रिफ्लेक्ट बैक होके आती हैं उनको ऑब्जर्व करके हम किसी ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, वेलोसिटी और साइज पता कर सकते हैं। लेकिन ये सिंथेटिक अपर्चर क्या है? देखो, अपर्चर होता है किसी सेंसर का वो एरिया जितने एरिया से लाइट पास होकर उस सेंसर तक पहुंच रही है। ये अपर्चर जितना छोटा होगा, लाइट उतनी ही कम सेंसर तक जा पाएगी और इमेज उतनी ही डार्क आएगी। और ये जितना ज़्यादा बड़ा होगा तो लाइट भी उतनी ही ज़्यादा सेंसर तक पहुंच पाएगी और हमारी इमेज उतनी ज़्यादा क्लियर आएगी। अब जब हम अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स की बात करते हैं तो इन सैटेलाइट्स को कई किलोमीटर के एरिया की एक ही बार में इमेज लेनी होती है, लेकिन उनका साइज एक लिमिट तक ही हम बढ़ा सकते हैं। एक सैटेलाइट के अपर्चर के साइज को देखते हुए इतने बड़े एरिया की क्लियर इमेज लेना पॉसिबल नहीं होता। तो यहाँ पे काम आता है Synthetic Aperture Radar यानी कि sar. sar एक मूविंग एयरक्राफ्ट पर लगाया जाने वाला रेडार है और ये फॉरवर्ड मूव करते हुए एक एरिया को कंटिन्यूसली स्कैन करता जाता है, जिस वजह से उस एरिया की इमेज क्वालिटी हर बार स्कैन करने पे इंक्रीज होती जाती है। एग्जाम्पल के लिए हम एक बार फिर से देखते हैं। जब sar स्कैन करना स्टार्ट करता है तो उसकी इमेज बहुत ब्लरी होती है, लेकिन जैसे जैसे वो आगे बढ़ता जाता है तो वो एरिया बार बार स्कैन होता रहता है और उसकी इमेज भी क्लियर होती जाती है। अब इस रेडार के अपर्चर का साइज भले ही 20 फीट हो, लेकिन जब उसने फॉरवर्ड मूव करते हुए एक ही एरिया को स्कैन किया तो एक तरह से इसके अपर्चर का साइज इसने जितना डिस्टेंस कवर किया उस एरिया को स्कैन करते वक्त उसके बराबर हो गया, जो कि कई किलोमीटर्स के बराबर होता है। और इसी को हम बोलते हैं Synthetic Aperture Radar. इस रेडार की खासियत ये है कि इसमें माइक्रोवेव्स का यूज किया जाता है, जिसकी वजह से ये बादलों के आर पार भी बड़ी आसानी से इमेज ले सकता है और रात में भी इसको इमेज लेने में कोई परेशानी नहीं होती। और इसी वजह से इसरो और नासा मिलके एक सैटेलाइट पे काम कर रहे हैं जिसका नाम है निसार। इसके नेक्स्ट ईयर लॉन्च होने की उम्मीद है। तो ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने समझा Synthetic Aperture Radar के बारे में। ऐसे ही साइंस से जुड़ी ढेर सारी वीडियोस देखने के लिए चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए मज़े करो।